प्रदेश में कानून व्यवस्था का कोई मतलब नहीं रह गया, जंगल राज है और ये पूरा प्रदेश की महान जनता आज ऐसे अपराधियों की साया में ये जी रही है और सभी लोग दुखित हैं। एक तरफ लाश पड़ी है दोनों की और दो बच्चों की, और दूसरी तरफ यह है कौन सी ऐसी ज़रूरत पड़ गई कि मुख्यमंत्री के यहाँ लेकर गए अपने बच्चे को, अपने नाती को, अपनी बहू के दाह संस्कार में शामिल है। ये दर्दनाक घटना है। तो पुलिस ने इसको बहुत ही हल्के हाथ लिया, जिसका नतीजा है कि आज ये दर्दनाक घटना होगी। अगर इस बात को गंभीरतापूर्वक लेती पुलिस, जिसके लिए एफआईआर दर्ज हुआ था, अपराध संख्या 414, थाना कोतवाली raibareli में, तो शायद ये जो दर्दनाक घटना है जिसका असर पूरे प्रदेश में हुआ है।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के निषाद, स्वागत करता हूं आप सबका दर्शक न्यूज़ 24 में। दोस्तों बता दें कि आज हम पुनः raibareli के sudamapur गांव में मौजूद हैं। sudamapur गांव इन दिनों पूरे uttar pradesh में चर्चा का विषय बना हुआ है। दोस्तों बता दें कि जिस तरह से एक शिक्षक की परिवार सहित दिन दहाड़े हत्या कर दी जाती है, उसके बाद से बता दें कि uttar pradesh में कहीं न कहीं एक तरफ जहां सियासत गर्मा गई है, वहीं पर पूरे uttar pradesh में सनसनी सी फैल गई है। और निरंतर बता दें कि सुनील कुमार के घर में तमाम लोगों का आवागमन निरंतर जारी है। इसी कड़ी में बता दें कि आज फैजाबाद सांसद अवधेश प्रसाद जी जो समाजवादी पार्टी और वहीं पर समाजवादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष श्यामलाल पाल जी का आगमन हुआ है। तो आइए उनसे मिलाते हैं कि क्या कुछ कहते हैं इस प्रकरण को लेकर।
ये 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 सांसद जी हैं अवधेश प्रसाद जी, अयोध्या जी, अयोध्या से जीते हैं, ये उनके पिताजी हैं। अच्छा, अच्छा, अच्छा। राम गोपाल जी मार साहब के जी।
गए थे वहाँ मुख्यमंत्री के पास भी गए थे क्या?
हाँ हाँ साहब गए थे। अभी वहीं से इसी लगवा रहे हैं थोड़ा।
तो बेटे तो बेटे के तो दाह संस्कार पहुँच नहीं पाए आप?
यहाँ से मतलब साहब हमने सब कुछ निकाल दिया था। निकालने वो बोले कि जो है तुम ग्यारह बजे तक, साढ़े ग्यारह बजे तक आइए। हाँ तो यहाँ से हमने गए सब अपने बच्चे को सब मिट्टी उट्टी करके चले गए।
दाह संस्कार में आप नहीं शामिल हो पाए।
नहीं थे साहब। हाँ साहब।
आपकी बेटी भी गई थी मुख्यमंत्री के यहाँ?
हाँ बेटी, बहू बेटी हम।
चार लोग गए थे? हाँ, बड़ी बहू।
इनकी बड़ी बहू।
हाँ
तो चारों जो है
हाँ
अंतिम दर्शन नहीं पाए, दाह संस्कार में शामिल नहीं हो पाए।
हाँ हाँ मतलब यहीं घरे पे जो मट्टी उट्टी दे दिया था।
नहीं, वो ठीक है, तो दुर्भाग्यजनक।
हाँ साहब आप बैठिए बैठिए थोड़ा दस मिनट के बैठिए, हम थोड़ा स्नान कर लेते हैं।
मुख्यमंत्री जी से मुलाकात हुई? हाँ बैठे हैं, कर लो कर लो कर लो।
हाँ क्यों हमारा दिमाग।
सर, जिस तरह से आपने देखा कि हाल ही में amethi में शिक्षक सुनील कुमार की जो है निर्मम तरीके से हत्या कर दी जाती कर दी जाती परिवार सहित, तो कैसे देखते हैं आप, लगातार ये सिलसिला जारी है uttar pradesh में?
ये बहुत ही दुखद है, sudamapur गांव के लिए तो है ही है, बल्कि इस घटना ने पूरे प्रदेश के लोगों के दिल में, और ये घटना बहुत ही दर्दनाक है, बहुत ही हृदय विदारक है और इस घटना की निंदा करने के लिए कोई शब्द नहीं है। और ये सिलसिला भारतीय जनता पार्टी की सरकार में लगातार प्रदेश में ये सिलसिला जारी है। अभी सुल्तानपुर की घटना भी आपने देखा, जिसमें इनकाउंटर तक हुआ और जिसमें ये लगातार ये घटनाएं हो रही हैं। और हम सभी समाजवादी पार्टी के हमारे प्रदेश के अध्यक्ष जी भी आए हैं, यहाँ के सम्मानित तमाम सभी नेता, विधायक और सब साथी, हम सब बहुत दुखित मन से यहाँ आए हैं और शोक संवेदना व्यक्त करने और बहुत दुखित मन से आए हैं। ये घटना बहुत ही दुखद है। इसके लिए सरकार जो वर्तमान है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार पूरी तरह से जिम्मेदार है इस घटना के। और ये घटना इस बात का संकेत देती है कि प्रदेश में कानून व्यवस्था का कोई मतलब नहीं रह गया, जंगल राज है। और ये पूरा प्रदेश की महान जनता आज इसी अपराधियों की साया में ये जी रही है और सभी लोग दुखित हैं और हम लोग बड़े ही दुखित मन से आए हैं और uttar pradesh शासन से मांग भी करते हैं कि हालांकि तो परिवार तो साफ हो गया, पत्नी है, दो बच्चे हैं परिवार, लेकिन जो बच्चे हैं तो uttar pradesh की सरकार से मांग करते हैं कम से कम एक करोड़ रुपए का आर्थिक सहायता दे। और जो जिम्मेदार, अब इसमें जब अगस्त के महीने में एफ आई आर हो गई थी, अट्ठारह अगस्त को हो गई थी और एफ आई आर अपराध संख्या है चार सौ चौदह हमने देखा है।
अठारह अगस्त को जी,
तो उसमें जब इनकी तरफ से, पत्नी की तरफ से साफ साफ लिखा है कि आरोपी ने इनके साथ अश्लील हरकत किया, मारा भी, जात सूचक शब्द कहा, जान से मार देने की धमकी का, और ये यहाँ तक कहा आप रिपोर्ट करोगे जान से मार देंगे। और ये भी शंका व्यक्त किया कि अगर हमारे और हमारे पति के साथ कोई घटना इस तरह होगी तो chandanverma ये है ना तो पुलिस ने इसको बहुत ही हल्के हाथ लिया, जिसका नतीजा है कि आज ये दर्दनाक घटना होगी।
उसका जिम्मेदार chandanverma जी जी।
अगर इस बात को गंभीरतापूर्वक लेती पुलिस जिसके लिए एफआईआर दर्ज हुआ था, अपराध संख्या 414 थाना कोतवाली raibareli में। तो शायद ये जो दर्दनाक घटना है जिसका असर पूरे प्रदेश में हुआ है, दुखित हैं। और ये दलित परिवार जिस तरह से देख लो, गरीब है, छपरा है, कराइन है, घर रहने का नहीं है, तो मांग करते एक करोड़ रुपए का दिया जाए और कम से कम दो नौकरी इस परिवार में और रहने के लिए मकान, और ये पूरी सड़क गांव की है जो कच्ची पूरी सड़क बनवाई जाए और इसमें जांच करके जो पुलिस के लोग जिम्मेदार हैं, जिन्होंने 414 ये जो एफआईआर हुई थी पूनम की तरफ से, उसको गंभीरतापूर्वक उस पर ध्यान नहीं दिया, लापरवाही बरता, उपेक्षा बरती, तो उसके खिलाफ भी जांच करके कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए। और दूसरी दर्दनाक बात यह है कि कितनी दर्दनाक बात है कि वो बाप, जिस बाप ने बेटे को पैदा किया हो, अब वो बाप अपने उस बेटे के अंतिम विदाई में या उसके दाह संस्कार में न शामिल हो पावे, उसका और उसकी बहन न शामिल हो पावे, उसकी और बेटी परिवार के, और उसको कौन सा ऐसा था कि आनन फानन में एक तरफ लाश पड़ी है, एक तरफ लाश पड़ी है दोनों की और दो बच्चों की, और दूसरी तरफ यह है कौन सी ऐसी ज़रूरत पड़ गई कि मुख्यमंत्री के यहाँ लेकर गए अपने बच्चे को, अपने नाती को, अपनी बहू के दाह संस्कार में शामिल है। ये दर्दनाक घटना है और इसकी भी जितनी निंदा की जाए थोड़ी है। तो ये सब है। और समाजवादी पार्टी पूरी तरह से, पूरी तरह से समाजवादी पार्टी इस दुखद घड़ी में साथ में है, इस परिवार के साथ है और हर संभव सहायता भी करेगी। हम लोग माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष से अपने बात करेंगे, आदरणीय अखिलेश यादव जी से, हमारे प्रदेश अध्यक्ष आए ही हैं, बात करेंगे इस घटना की जानकारी और तो हर संभव सहायता भी की जाएगी।
सांसद जी आज chandanverma का एनकाउंटर हुआ, उसको तो फर्जी नहीं ठहराएंगे।
सर इस
देखो ऐसा है, देखो ऐसा है, जहाँ तक इनकाउंटर का सवाल है, हम पढ़े लिखे हैं, हम वकील भी रहे हैं। जहाँ तक हमने देखा है, पढ़ा है, आईपीसी में, सीआरपीसी में कहीं इनकाउंटर का स्थान नहीं है। कानून का जब राज होता है तो कानून के राज में उम्मीद की जाती है कि जो भी दोषी है, अब ये इससे बड़ा दोष क्या हो सकता है, इस जिसमें सजाए मौत का प्राविधान है, डेथ सेंटेंस का है, लेकिन डेथ सेंटेंस के लिए कानून बना हुआ है, आईपीसी है, जिसके तहत उसको सज़ा न्यायालय देता है। तो हम, आपने जो सवाल इनकाउंटर के किया है, तो इनकाउंटर जो हमने पढ़ा है, लिखा है, जाना है, इनकाउंटर का स्थान आईपीसी में, सीआरपीसी में इनकाउंटर का कोई कहीं पर स्थान नहीं। हम उसको, हम तो कानून, कानून को मानते हैं। ये अदालत को, न्यायालय को अधिकार है कि कानून के तह में लाकर, कानून के परिधि में लाकर और उसको कड़ी से कड़ी कार्रवाई। और ये इतनी बड़ी दर्दनाक घटना हुई तो इसमें तो आप जानते ही हो सजाए मौत का भी प्राविधान है, लेकिन ये सजाए मौत देने का अधिकार हमें आपको नहीं है, न कहीं इनकाउंटर में ऐसी कोई व्यवस्था है। ये तो न्यायालय पर है, हम न्यायालय पर भरोसा करते हैं और हम इनकाउंटर की बात नहीं करते।
सर, इस मामले में एक नया मोड़ आया है जिसको प्यार का एंगल, प्रेम प्रसंग का एंगल दिया जा रहा है, आप इसको किस नज़रिए से देखते हैं?
अब ये दुखद है, ऐसी घड़ी में जहाँ पर चार चार दर्दनाक मौतें हुई हों, तो इस जो दूसरी बात कह रहे हो प्रसंग और संग वाली, इसको कृपा करके इसको इग्नोर करो। इस पर अच्छा होगा, इस पर कोई चर्चा मत करो, क्योंकि इससे दुख क्या हो सकता है, इससे दर्दनाक घटना क्या हो सकती है, इससे हृदय विदारक घटना क्या हो सकती है। तो आपसे हाथ जोड़ के प्रार्थना है कि जो बात हमसे पूछना चाहते हो, इस पर अगर अब तो सब कहानी ख़त्म हो गई है, सारा कुछ रह ही नहीं गया है, तो इसको पूछने का और बात रखने का मैं समझता हूँ ना तो कोई इसका औचित्य है, ना इसका समय है। हाथ जोड़ के प्रार्थना है, इस मुद्दे पर आप लोग बहुत ही संवेदनशीलता के साथ मृतक परिवार के प्रति शामिल हो और जो दोषी हो उनको केवल जो हिंदुस्तान के कानून में कड़ी से कड़ी सज़ा है, सज़ा दिलाने की बात करो और परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त करो और जो हो सके मदद करो। यही आपसे हम चाहते हैं।
सर सरकारी नौकरी घर में।
इसीलिए सरकारी नौकरी कम से कम दो, और एक करोड़ रुपए और ये घर पक्का और जिस सड़क जो सड़क यहाँ से आती है ये सड़क आर पार पक्की बननी चाहिए। कितनी खराब सड़क है।
सड़क बहुत गड़बड़ है सांसद जी।
और इसमें प्रोविजंस भी है, S C S T act को पढ़ लेना। इस तरह की जब घटनाएं होती हैं तो क्या क्या प्रोवाइड किया जाए, क्या क्या सहायता की जाए। हम समाज कल्याण मंत्री थे, हम जानते हैं कि इनको किस तरह से मदद की जाए, तो मदद की और पूरी तरह से ये संदेश गया है कि uttar pradesh में योगी बाबा की सरकार का इकबाल ख़त्म हो गया है और अपराधियों का मनो भावना हिम्मत बढ़ गई है। विद द रिजल्ट इस तरह की दर्दनाक घटनाएं हो रही जिसकी
चल रहे अपराध को सरकार में अपराध में चल रहे अपराध को क्या कहेंगे? इतना जघन्य अपराध हुआ, इस पे क्या कहें?
माननीय मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि यूपी अपराध मुक्त हो रहा है, लगातार ऐसी घटनाएं सामने आ रही हैं।
ऐसा है, बाबा है, योगी बाबा है, तो योगी बाबा का बारे क्या है, जब योगी बाबा का इकबाल ख़त्म है, उनका कहीं कोई पकड़ नहीं है।
आ जाओ आ जाओ साहब।
सुरेश जी के
चलिए हो गया ये
चलिए
सर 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 लास्ट सवाल।
बड़े बड़े भाई हाँ।
अब छोड़ो यार सवाल।
सर सर लास्ट सवाल। लगातार अब देखा गया कि अपराधी के घर जो है बुलडोजर चलता है, क्या यहाँ पे भी ये देखने को मिलेगा?
अब पहले बात तो ऐसा है, बुलडोजर को हम लोगों ने कभी बढ़ावा नहीं दिया, न हमारे नेता ने बढ़ावा दिया, न बुलडोजर को हमारे नेता ने बढ़ावा दिया। ये तो बाबा का वो अपना हथियार मानिए या काम करने का तौर तरीका है, ये मानिए। प्रदेश की जनता अच्छी तरह जानती है। आने वाले दिनों में जिस तरह से अपराध बढ़ रहे हैं, जिस तरह अन्याय अत्याचार हो रहा है, इसका जवाब uttar pradesh की महान जनता देगी।
बहुत बहुत धन्यवाद सांसद जी।
आज एक घटना है, इस घटना को संवेदनशील होकर के इस, इस
धन्यवाद सर आपका बहुत बहुत प्रदेश अध्यक्ष जी
बस हो गया।
बोल दीजिए दो शब्द।
संवेदन होकर इस गरीब परिवार के लिए संवेदनशीलता के साथ सोचें, विचार करें, मन में बात रखें।
नहीं
प्रदेश अध्यक्ष जी
हमारे, हमारे प्रदेश अध्यक्ष हैं,
बोलेंगे।
आइए आइए सर आइए
नहीं, आप बोल चुके हैं, आप बोल कुछ नहीं।
नहीं नहीं, दो सब, दो, दो, दो सब हमारे प्रदेश अध्यक्ष तो बोलेंगे।
आइए सर बीच में आइए सर। सर थोड़ा सा और इधर आ जाइए। बैठेंगे कुर्सी।
अरे ठीक ठीक।
आर के भैया
जी सर, आज आप अ, sudamapur गांव में आए हैं, जहां पर आपने देखा कि शिक्षक सुनील कुमार के साथ साथ उनका पूरा परिवार एक दिन में समाप्त कर दिया गया।
सुनील जी के।
तो क्या कुछ चाहते हैं कि मतलब कि जिस तरह से ये निरंतर हत्याएं हो रही हैं, इसको लेकर क्या सोचते हैं आप, और इस परिवार के साथ कैसी संवेदना आप व्यक्त करते हैं?
इस परिवार के साथ समाजवादी परिवार की पूरी तरह से हमदर्दी है।
जी।
जैसा कि माननीय सांसद जी ने एक करोड़ रुपए की मांग किया है, मकान बन जाए, परिवार में दो नौकरी मिल जाए और गांव के लोग तो काफ़ी दूर से लगभग मैं देख रहा हूँ, सड़कें अस्त व्यस्त हैं, पूरी तरह से सड़कें बननी चाहिए। इस परिवार के साथ समाजवादी परिवार के पूरे लोगों की बहुत हमदर्दी है और जितनी मदद संभव हो सकेगी ये समाजवादी परिवार के लोग करेंगे।
धन्यवाद।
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 Thank you.
Okay, बहुत बहुत धन्यवाद सर।